बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Padhai Karo Online पर। आज क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी क्योंकि आज की क्लास में हम finally BA 4th semester English का पूरा पूरा क्वेश्चन पेपर लेके आ चुके हैं। ये क्वेश्चन पेपर है राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी का, इसी वर्ष पेपर हुआ है। इसका जो पेपर है, कल इसका पेपर हुआ था english का, आज मैं इसका जो है आंसर की प्रोवाइड कर रहा हूं, इसलिए सभी विद्यार्थी अपना आंसर की देख लें। और खासकर वे विद्यार्थी देखेंगे जिसका अभी एग्जाम नहीं हुआ है या फिर आने वाले दिनों में उनका एग्जाम है english का, ba 4th semester english का, तो ये mcq question जितने भी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो गए सभी यूनिवर्सिटी के लिए, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव का पेपर होगा और एम आर बेस पर पेपर होगा। चलेगा यहाँ से बहुत ही तीव्र गति से इसको हम सॉल्व कराएंगे आज के पेपर को। आपका ba 4th semester का है, इसी वर्ष का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है, कल ही इसका एग्जाम हुआ है। english का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है। यदि हम पेपर की नेम की बात कर ले तो आपका indian literature in जो है ट्रांसलेशन english का नाम है, यानी पेपर का नाम है। अब जिन भी यूनिवर्सिटी में सेम पेपर लगता हुआ है तो यूपी की जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं सभी में सेम ही सिलेबस है, सेम ही पैटर्न लगता है, चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी रही, चाहे आपका डीडीयू आपका हो गया, आपका आगरा यूनिवर्सिटी हो गई, और बहुत सारी यूनिवर्सिटी जिसमें जो है देखा जाए तो ऑब्जेक्टिव ही पेपर होता है। इसलिए सभी ऑब्जेक्टिव वाले विद्यार्थी देखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा सभी यूनिवर्सिटी के लिए। चलेगा, बहुत ही तीव्र गति से इसको हम सॉल्व कराने का प्रयास करेंगे। दो घंटे इसको करने को समय मिला हुआ था। पूरा जो पेपर पचहत्तर नंबर आपका पूरा पूरा प्रश्न था, पूरे इसमें पचहत्तर ही क्वेश्चन आए हुए थे। चलेगा, इसके हम प्रश्नों की बात कर लें तो इसमें जो है पहला क्वेश्चन आपका दिया होगा कि what is the meaning of the literature, यानी आपका लिटरल ट्रांसलेशन, यानी जो दिया हुआ कि लिटरल ट्रांसलेशन का जो है मीनिंग क्या होता है, यानी शाब्दिक अनुवाद का अर्थ क्या होता है। तो इस क्वेश्चन की हम बात करें तो होता है वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन होता है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, इसमें का लगाइएगा, पहला विकल्प एकदम सही है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, इसी के सामने क्वेश्चन चार नंबर भी दिया हुआ, उसको भी इसी के साथ में हम देखते चलेंगे, नहीं फिर बाद में आने में जो है कठिनाई होगी। तो ठीक है, तो यहाँ से थोड़ा सा मैं बताना भूल गया कि ये जो है मेरा बुकलेट जो है मेरा सी है, मैं बुकलेट सी को सॉल्व करा रहा हूँ। जो भी विद्यार्थी अपना आंसर की देख रहे हैं उनका बुकलेट हो सकता है डी हो, ए हो या फिर बी, कोई भी बुकलेट हो सकता है। क्वेश्चन उतने ही पूछे गए थे, वही क्वेश्चन पूछे गए थे, इसलिए एक क्वेश्चन आपको ढूंढने की आवश्यकता पड़ेगी, उसी के बाद आपको सारे क्वेश्चन आपको मिलते चले जाएंगे। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ से हम निर्देश भी पढ़ना भूल गए थे। यहाँ से जो है इसमें टोटल पचहत्तर क्वेश्चन दिए हुए थे, लेकिन टोटल इसमें पैंसठ क्वेश्चन करने मान्य थे। इसलिए जिस भी यूनिवर्सिटी में जितने क्वेश्चन कहने को यानी कहे कि इतने क्वेश्चन आपको करना है उतने ही क्वेश्चन करिएगा, उससे ज़्यादा नहीं करना, नहीं भी आपको शुरुआत के आपके क्वेश्चन मान्य होते हैं, बाद के क्वेश्चन आपके काउंट नहीं किए जाएंगे। ठीक है, इसलिए जितने क्वेश्चन कह रहा है उतने क्वेश्चन आपको केवल करना है अपने, ठीक है, अपने ओ एम आर सीट पर, चाहे आप छोड़ छोड़ कर भी क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं। चलिएगा, इसके हम प्रश्नों पर आ जाते हैं पुनः। पहला क्वेश्चन आपका हुआ हो चुका है आपका कि what is the meaning आपका लिटरल ट्रांसलेशन क्या होता है भैया, यानी शाब्दिक अनुवाद का अर्थ क्या होता है, तो ये होता है वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन होता है। पहला ऑप्शन एकदम सही है। इसी के सामने भी आपका क्वेश्चन दिया कि full form of the TL, TL का फुल फॉर्म होता है भैया, टीएल होता है टारगेट लैंग्वेज होता है और एसएल होता है सोर्स लैंग्वेज। तो टीएल क्या होता है भैया, टीएल होता है टारगेट लैंग्वेज, इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, लक्ष्य भाषा होती है। ठीक है, चार नंबर क्वेश्चन का लक्ष्य भाषा यानी टारगेट लैंग्वेज एकदम राइट विकल्प। अगला क्वेश्चन, फिर अगला क्वेश्चन आपका दो नंबर दिया कि what is the transliteration, ये क्या होता है? इसकी बात करें तो ये होता है आपका conservation to text from one script to another, ठीक है, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन जैसे कि सामने दिया होगा पाँच नंबर की is developed by the Google from translation, तो यानी ये क्या होता भैया? तो ये होता गूगल ट्रांसलेट होता, सभी को पता होगा, पहला ऑप्शन एकदम सही इसमें क्या रहेगा विकल्प। अगला क्वेश्चन आपका तीन नंबर है कि what is the meaning of S L, S L का भैया अर्थ क्या होता है ट्रांसलेशन में? तो एस एल का मतलब होता है जो है सोर्स लैंग्वेज, ठीक है, स्रोत भाषा होती है जिससे अनुवाद की जाती है, इसलिए पहला ऑप्शन इसमें का दूसरा ऑप्शन सही रहेगा, सोर्स लैंग्वेज, ठीक है, स्रोत भाषा। इसी के सामने छह नंबर क्वेश्चन है कि what among the following is not a theme of Kanyadaan, यानी जो है इस जो छह नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से जो है क्या करना जो है कन्यादान का कौन सा जो इसमें का विषय नहीं है। यदि इस क्वेश्चन की बात कर ले तो कास्ट कंसेप्ट, ये जो आपका कन्यादान जो है ये एक नाटक है, ठीक है, ओरिजिनल की बात मत समझना, ये एक नाटक है, इसी में आपको थीम बताना है कौन सी इसकी थीम नहीं है। तो कास्ट संघर्ष जो है, जात संघर्ष ये भी है, वायलेंस यानी हिंसा भी इसमें दिखाया गया है इस नाटक में, और जो है प्यूडो आइडियोलॉजी में ये भी दिखाया गया है, लेकिन जो है मैरिज ए सीक्रेट बॉन्ड यानी जो है विवाह एक जो है पवित्र बंधन, इसको नहीं दिखाया गया है इस नाटक में, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा मेरे हिसाब से, डी ही ऑप्शन लगाइएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी ये आपका नाटक है कन्यादान, ठीक है, उसी की बात हो रही है यहाँ पर। इसमें जो है नाटक में सभी को कुछ दिखाया गया है, देखा जाए तो एक स्त्री पर इसमें देखा जाए इस जब स्टोरी इसको पढ़ोगे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा इसमें कौन कौन से दृश्य दिखाए गए हैं, ठीक है। तो ये सभी अत्याचार नारी के पर जो दिखाए गए हैं, लेकिन जो है मैरिज ए सीक्रेट बॉन्ड यानी जो है विवाह एक पवित्र बंधन के रूप में उसमें नहीं दिखाया गया है, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ये थीम नहीं उसमें। अगला क्वेश्चन आपका सात नंबर दिया हुआ है कि हुज आपका autobiography was the release in the play Kanyadaan. आपका जो दिया हुआ है कि सात नंबर जो क्वेश्चन है ये आपका दिया हुआ कि कन्यादान नाटक में जो है किसकी आत्मकथा का जो है विमोचन हुआ है, किसकी आत्मकथा है कन्यादान नाटक में, तो भैया ये है किसकी है, तो ये हम सात नंबर क्वेश्चन की बात कर ले तो ये जो है अरुण जो है अरुण की ये लिखी है, ठीक है, इसका लगाइएगा अठवाले के इसकी जो है इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, सात नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन एकदम सही, अरुण आपका अठवालेज इसमें का सी ऑप्शन राइट है। इसी के सामने क्वेश्चन दस नंबर भी दिया हुआ है कि Mahasweta Devi got Jnanpith award in, यानी महादेवी जो श्वेता थी इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है कब मिला था, तो दस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो उनको जो है उन्नीस सौ छियानवे में मिला था, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया जो कि है आठ नंबर कि Kanyadaan was first written and perform, यानी कन्यादान जो है ये कब लिखी गई थी, ये जो नाटक था कन्यादान, ठीक है, ये कब लिखा गया है? तो इसकी बात करें तो ये जो है उन्नीस सौ तिरासी में लिखा गया है, इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन इसी के सामने ग्यारह नंबर की how how old is Mary in the story the hunt, यानी जो है द हंट जो स्टोरी है आपके चैप्टर में, इसमें मैरी जो है कितने साल की थी? तो इस क्वेश्चन की बात करें तो भैया अट्ठारह साल की थी, ठीक है, अट्ठारह साल की, इसमें का बी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन आपका उन्नीस नंबर है कि हु इज द प्रो आपका protagonist in the story the hunt, यानी आपका जो दिया हुआ क्वेश्चन नौ नंबर, ये द हंट कहानी का जो है नायक कौन था, ठीक है, इसका जो है विलन कौन था, यानी नायक कौन था, हीरो इसका कौन था, ठीक है। तो इसमें भैया जो मैरी था, कौन था, मैरी ओरियन था, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन सही रहेगा। महाश्वेता देवी वाज बर्न इन, तो महादेवी श्वेता देवी का जो है जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म जो है ढाका में हुआ था, डेका जिसे कहते हैं, इसका बी ऑप्शन सही रहेगा बारह नंबर क्वेश्चन का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ जो कि तेरह नंबर है कि व्हाट डू यू आपका infer about the character of old women in the story Amritsar आ गया। अमृतसर आ गया, अमृतसर आ गया जो स्टोरी आप में है, जो एक चैप्टर आप में है, अमृतसर आ गया जो कहानी में जो है बूढ़ी औरत के चरित्र के बारे में जो है आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं। तो इस बूढ़ी औरत की बात कर ले तो भैया जो है कंपोस्टेटिव भी थी और गॉड फेयरिंग भी थी, ठीक है, भगवान से डरी हुई भी थी, मर्सीफुल यानी दयालु पूर्वक भी थी, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। आल ऑफ वैभव सभी एकदम राइट ही विकल्प है, इसके कैरेक्टर ही हैं। इसी के सामने सोलह नंबर क्वेश्चन है कि in which year did Rabindranath Tagore receive Nobel prize, यानी रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है कब नोबेल पुरस्कार मिला था, तो जो है उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में मिला था। ये क्वेश्चन बहुत ही रिपीटेड है, जितने भी क्वेश्चन दिखा रहा हूँ परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे सभी यूनिवर्सिटी में। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ जो कि है चौदह नंबर कि what is the main theme of the home and the world. आपका जो है the home and the world जो है ये जो आपके जो चैप्टर है इसमें जो है मेन थीम क्या है, इसकी विषय वस्तु क्या है, तो इसमें जो है पॉलिटिक्स दिखाई गई है, ठीक है, राजनीति इसमें है, इसलिए इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा चौदह नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन इसी के सामने सत्रह नंबर है कि जो कि दिया हुआ कि which Indian movement is mentioned in the the home and world, यानी जो है ये सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है, यानी द होम एंड वर्ल्ड में जो है किस भारतीय आंदोलन का जो है उल्लेख है, तो इसमें जो है स्वदेशी आंदोलन का उल्लेख है, इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, स्वदेशी मूवमेंट। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर जो कि दिया हुआ है कि the home and the world who calls Bimla a queen bee, यानी जो है जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, यानी कि घर और दुनिया, घर और दुनिया बिमला को रानी मधुमक्खी कौन चाहता था, तो भैया किसे चाहता था, तो संदीप इसे चाहता था, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा संदीप को।
अगला क्वेश्चन आपका अठारह नंबर है कि in the home and the world what was the name of Nikhil teacher, यानी जो है अठारह नंबर जो क्वेश्चन है the home and world में जो है निखिल के शिक्षक का क्या नाम था, तो निखिल के शिक्षक का जो है चंदन बाबू नाम था, ठीक है। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, चंदन बाबू। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ जो कि है उन्नीस नंबर कि in the home and the world which is a characteristic of the Nikhilesh character, यानी जो है निखिलेश का कैरेक्टर कैसा था। उन्नीस नंबर जो क्वेश्चन है the home and the world में जो है निखिलेश के चरित्र में कौन सी विशेषता है, तो उनके चरित्र में जो है ये सेल्फ जो है सेल्फनेस, एक जो है निस्वार्थी निस्वार्थ आदमी था ये, इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन इसी के सामने दिया हुआ है जो कि बाईस नंबर है कि who translated poet poems of Kabir Das, यानी जो है ये जो दिया हुआ क्वेश्चन आपका बाईस नंबर कि कबीर दास की जो है कविताओं का अनुवाद किसने किया था, तो कबीर दास की कविताओं का अनुवाद जो किया था वो किया था रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। इसका जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि तेईस नंबर है, इसको भी हम देखेंगे इसी के साथ में। तेईस नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ कि what is the meaning of Sakhi, सखी का मीनिंग क्या है, सखी, सखी का मतलब होता है, ठीक है, तो सखी का मतलब एक होता है, एक सखी का वैसे तो देखा जाए सखी का मीनिंग मेरे हिसाब से जो है तेईस नंबर क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ है, सखी मेरे हिसाब से जो है विटनेस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सखी का मीनिंग होता है फ्रेंडशिप ही होता है, ड्यू टू फ्रेंडशिप, ठीक है, कि मेरे हिसाब से यही होना चाहिए। टू विटनेस हो सकता है मे बी, एक सखी का मतलब जो है साक्षी होता अगर, तो यहाँ से जो है मान सकते हैं कि विटनेस हो सकता था, लेकिन टू टू फ्रेंडशिप ही होना चाहिए मेरे हिसाब से, फ्रेंडशिप ही लगाइएगा एकदम राइट रहेगा, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन का सखी के मतलब मित्र ही तो होता है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, एक क्वेश्चन और भी इसी से रिलेटेड है, इसको भी हम देखेंगे। बीस नंबर क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि when was the home and the world publish, यानी जो है the home and world जो ये नाटक था ये कब पब्लिश हुआ था, बीस नंबर की बात कर ले तो पब्लिश हुआ था उन्नीस सौ सोलह में, ठीक है, कब हुआ था उन्नीस सौ सोलह में, इसका लगेगा पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है चौबीस नंबर कि who was the guru of Sant Kabir, यानी संत कबीर के गुरु भैया कौन थे, तो रामानंद थे, सभी को पता भी होगा। इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, रामानंद, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो कि आपका दिया हुआ है इक्कीस नंबर की which figure of speech is the used following line within the earthen visual are the वो वर्ष, यानी जो ये आपका जो दिया हुआ कथन जो दिया हुआ बाईस इक्कीस नंबर का, निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सा अलंकार है आपको बताना है। तो इसमें जो है पंक्ति दी हुई है कि इस मिट्टी के पात्र के भीतर कुंजियां हैं, तो ये कैसा अलंकार है, तो ये मेटाफर है, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका पच्चीस नंबर है कि what does the term Sakhi means in the Sant Kabir poetry. तो इसका सखी के मीन्स क्या भैया, तो फ्रेंड ही है, ठीक है, इसका बी ही ऑप्शन लगाइएगा, एकदम राइट रहेगा। यहाँ पर भी वही क्वेश्चन आया है। अगला क्वेश्चन भी आपका छब्बीस नंबर है कि the famous novel Pinjar based on the आपका riots during the Indian independence was written by. तो ये जो है आपका छब्बीस नंबर क्वेश्चन, ये जो छब्बीस नंबर आपका क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि प्रसिद्ध उपन्यास पिंजर जो है भारतीय स्वतंत्रता के दौरान हुए दंगे पर आधारित है, ये जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसकी हम बात कर ले छब्बीस नंबर की, तो ये जो है अमृता प्रीतम के द्वारा लिखा गया है, इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। इसी के सामने भी आपका दिया हुआ उनतीस नंबर की Pinjar was the originally written in, तो पिंजर जो है किस भाषा में लिखा गया था, ये पंजाबी भाषा में लिखा गया था भैया, सी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन तीस नंबर, इसको भी देखेंगे इसी वक्त हम कि पिंजर वाज पब्लिश, यानी पिंजर कब पब्लिश हुई थी, ये कब प्रकाशित हुई थी, तो इसकी हम बात कर ले तो ये हुई थी 1950 में, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। सभी क्वेश्चन रट लीजिए, लट अभी से आप इन सभी को रट लीजिए, ठीक है, इनको रट्टा मान लीजिए, ये क्वेश्चन बिल्कुल आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन भी आपका सत्ताईस नंबर की हु इज द आपका प्रोटागोनिस्ट ऑफ पिंजर, यानी जो है पिंजर में जो है इसका नायक कौन है, ठीक है, पिंजर का जो है इसका जो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि पिंजर में जो है चलेगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ है कि पिंजर का नायक कौन है, तो इसकी बात करें तो पिंजर के जो नायक है प्यूरो है, इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। इसी के सामने इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि in the in which year did Amrita Pritam receive Sahitya Akademi award, यानी जो है इकतीस नंबर जो क्वेश्चन अमृत प्रीतम को जो है साहित्य अकेडमी पुरस्कार जो है किस वर्ष मिला था, तो इनको जो है उन्नीस सौ छप्पन में मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ छप्पन में, सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन भी आपका अट्ठाईस नंबर है कि इन पिंजर हु अबडक्ट पूरो, तो भैया जो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि पिंजर ने जो है पूरो का अपहरण, पिंजर जो आपकी जो कविता है या फिर कह सकते हैं चैप्टर है आपका, तो इसमें जो है पूरो का जो है अपहरण कौन किया था, तो राशिद ने किया था, इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि Jaishankar Prasad was an a poet, तो जयशंकर प्रसाद जो है छायावादी कवि हैं, छायावादी पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का बत्तीस नंबर क्वेश्चन का।
अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ जो कि तैंतीस नंबर की Asu is written in which poetic form, यानी जो है आंसू जो है कह सकते हो कि आंसू किस काव्य रूप में लिखा गया है, तो क्वाट्रेन के रूप में लिखा गया है, इसका जो है डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन छब्बीस नंबर इसी के सामने है कि which figure of speech is use in following lines, तो इस लाइंस में फिगर ऑफ स्पीच कौन सा है? आपकी लाइंस देव की earth demand the pain heaven snatches the pleasure. आपका जो दिया हुआ छत्तीस नंबर कि निम्नलिखित पंक्तियों में से किस प्रकार का अलंकार है आपको बताना है कि धरती पीड़ा मांगती है और जो है स्वर्ग सुरक्षा जो है छीन लेती है, तो इसमें किस प्रकार का, तो ये जो है पर्सनिफिकेशन है, ठीक है, इसका लगेगा डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर है कि which statement is not true in reference in of Aasu, यानी जो है चौ, जो आपका चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि आंसू के संदर्भ में कौन सा जो है कथन सत्य नहीं है, तो आंसू के कथन में कौन सा जो है इसमें का कथन सत्य नहीं है, तो ये सभी जो है कथन एकदम सत्य ही है। लेकिन जो आपका डी ऑप्शन दिया हुआ है कि it was publish 1922, तो ये जो है 1922 में पब्लिश नहीं हुई थी आंसू, ये हुई थी 1925 में। कब हुई थी आंसू? जो ये आपका चैप्टर दिया हुआ है ये जो है 1925 में इस्टेब्लिश हुआ था, पब्लिश हुआ था, ठीक है, इसलिए इसमें का डी ऑप्शन एकदम गलत हो जाएगा और सभी एकदम सही है। अगला क्वेश्चन सैंतीस नंबर इसी के सामने दिया कि for which novel Bhishma Sahni was given Sahitya Akademi award. Bhishma Sahni को जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है देखा जाए किस लिए मिला था, ठीक है, तो सैंतीस नंबर की बात कर ले तो उन्हें जो है थाम जो है तामस के रूप के लिए मिला था, ठीक है, तामस के लिए। इसका अगला क्वेश्चन भी जो कि पैंतीस नंबर की which kind of the work is Aasu, यानी जो है पैंतीस नंबर जो क्वेश्चन है कि आंसू किस प्रकार का कार्य है, यानी आंसू जो है किस प्रकार का कार्य है यहाँ से दिया हुआ है। तो आंसू की यदि हम बात कर लें तो ये जो है ये जो कविता किस प्रकार की है, तो ये जो है आत्मकथात्मक है यानी ऑटोबायोग्राफिकल है, इसका लगाएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर इसी के सामने दिया हुआ है जो कि है कि which kind of fiction is Amritsar आ गया, तो अमृतसर आ गया जो आपके चैप्टर में दिया हुआ है ये किस प्रकार की कहानी या फिर किस प्रकार के फिक्शन है, तो ये जो है ये विभाजन पर आधारित है ये बुक, ठीक है, कह सकते हो ये आपका चैप्टर। इसमें जो है पाकिस्तान से जो है शरणार्थी जो थे वहाँ के यहाँ आए थे भारत में, तो विभाजन कह सकते हो एक हिसाब से। तो इसमें जो है ये हिस्टोरिकल है, ऐतिहासिक है, तो मेरे हिसाब से हिस्टोरिकल ही होना चाहिए, बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका हो सकता है, पूछ सकता है एग्जाम में कि जो कि उनतालीस नंबर है कि what is the meaning of the word Kabir, यानी कबीर का अर्थ क्या होता है, तो उस कबीर दास जी संत थे, सभी को पता होगा, इसका सी ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। बयालीस नंबर इसी के सामने दिया हुआ कि the poetry of Kabir deals with, तो इसका जो बयालीस नंबर क्वेश्चन है जो कि दिया हुआ है कि कबीर जो है कि कविता का संबंध है, तो इनकी कविता का जो संबंध है सभी से है, ठीक है। सोशल इविल सभी की बुराई भी की थी इन्होंने, एडो आपका एडवाइट वर्ड ये भी था, मास्टरिज्म, ये सभी इसकी देखा जाए तो इनके विचार ही थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि चालीस नंबर कि कबीर दास जो है belong to the century, Kabir Das जो है किस सेंचुरी से बिलोंग करते हैं? तो ये जो है पंद्रहवीं सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, इसका बी ऑप्शन सही। अगला इसी के सामने तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की who is the first translator of Bhagavad Gita into English, Bhagavad Gita को english में ट्रांसलेट किसने किया था भैया? तो तैंतालीस नंबर क्वेश्चन की यदि हम बात कर लें कि भगवत के प्रथम अनुवादक कौन थे, तो ये जो थे चार्ल्स बिलिंग जो है बिल्किंस थे, इसका लगाइएगा कौन थे? बिल्किंस थे चार्ल्स, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा, इसका पहला ऑप्शन एकदम सही है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है इकतालीस नंबर कि who were the parent of Kabir Das, यानी कबीर दास के पिता कौन थे? तो कबीर दास के बारे में आपको सभी को पता भी होगा। कबीर दास के जो है इनकी माता जी थे जो कि ब्राह्मण परिवार से थे, इनकी माता ने इन्हें जो है नदी में छोड़ाया था। बाद में इन्होंने जो है इनको जो है दो जुलाहों ने उन्हें इनको पाया था और उन्होंने इसका जो है पालन पोषण किया था कबीर दास जी का, जिनका नाम था नीरो और नीमा, ठीक है। दो जुलाहे थे, इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इकतालीस नंबर क्वेश्चन का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि है इसी के सामने Gurudev is the nickname of, तो गुरुदेव किसका निकनेम है भैया? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी का है, ठीक है। इसका पहला ऑप्शन सही रहेगा चौवालीस नंबर क्वेश्चन का, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है पैंतालीस नंबर कि Mohandas Karamchand Gandhi was called as Mahatma, तो मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा किसने किसके द्वारा कहा गया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा कहा गया था, इसका सी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन से कि सामने अड़तालीस नंबर की the main theme of Pinjar, तो मेन पिंजर की मेन थीम क्या थी? तो इसकी हम बात कर लें। ये आपका जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ पिंजर की, तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट विकल्प रहेगा वो रहेगा पिंजर। वैसे तो देखा जाए ये जो है पार्टीशन है मेरे हिसाब से, ये विभाजन की कहानी है, ठीक है, भारत के विभाजन की, इसलिए पिंजर का जो है पार्टीशन का, इसलिए बी ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन उनचास नंबर भी देखेंगे इसी वक्त, आधे अधूरे वाज पब्लिश, आधे अधूरी जो है कब पब्लिश हुई थी भैया? तो इसकी हम बात कर ले तो ये पब्लिश हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में पब्लिश हुई थी, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन छियालीस नंबर है जो कि कि what is the most secret book of Kabir Panth, यानी कबीर की पंथ की कौन पुस्तक मोस्ट पॉपुलर थी? तो वो थी बीजक थी, सभी को पता होगा, पहला ऑप्शन एकदम सही है छियालीस का। अगला क्वेश्चन आपका पचास नंबर दिया जो कि है कि the story यानी जो कहानी थी आपकी द हंट वाज पब्लिश, ये जो हंट कहानी थी ये कब पब्लिश हुई थी? तो पचास नंबर की बात करें तो ये हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। कब कब ये पब्लिश हुई थी? ये पब्लिश हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। पचास नंबर क्वेश्चन का इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं दिया हुआ है, ठीक है। हो सकता यूनिवर्सिटी से कोई त्रुटियाँ हो गई हों। तो इसके जो कहानी प्रकाशित हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में। इसका लगा दीजिएगा उन्नीस सौ पंचानवे एकदम सही रहेगा, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है, चलेगा। अगला क्वेश्चन को बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है सैंतालीस नंबर कि in which year Indian postal department issues the postage stamp of the photo of Kabir Das. यानी जो है दिया हुआ क्वेश्चन कि भारतीय डाक विभाग ने जो है किस वर्ष जो है कबीर दास की जो है तस्वीर वाला डाक जो है टिकट जारी किया था, तो वो किया था उन्नीस सौ बावन में। कब किया था? उन्नीस सौ बावन में। डी ऑप्शन, इसका सी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर इसी के सामने कि lack of fidelity to the text in S L can be defined as in translation studies. यानी इसमें जो है क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ इक्यावन नंबर कि एस एल के पाठ के प्रति जो है निष्ठा की कमी को अध्ययन के रूप में परिभाषित किसने किया था भैया? तो ये परिभाषित है तो किस लिए परिभाषित है? तो ये है डिस्टोर्टियन डिस्टोर्शन के रूप में परिभाषित है। डी ऑप्शन सही रहेगा। इसका अर्थ होता है कि तोड़ मरोड़ का पेश करना, ठीक है, इसका डी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन बावन नंबर दिया कि फॉर्मल आपका equivalence is also called as, यानी जो आपका दिया हुआ बावन नंबर कि औपचारिक तुल्यता को यह भी कहा जाता है, तो औपचारिक तुल्यता को क्या कहा जाता है भैया? तो इसकी हम बात कर लें बावन नंबर क्वेश्चन की, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है लिटरल ट्रांसलेशन कहा जाता है। तो इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए इसका डी लगाइएगा, इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही रहेगा, क्योंकि जो है औपचारिक तुल्यता को जो है कहते हैं लिटरल ट्रांसलेशन, ठीक है। इसी के सामने क्वेश्चन पे पचपन नंबर है कि is the translation within the same language, यानी सेम लैंग्वेज में ट्रांसलेशन करना ये क्या कहलाता है भैया? तो पचपन नंबर की बात करें तो ये कहलाता है आपका इंटरलिंगुअल आपका कहलाता है। इसका लगाइएगा पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन तिरपन नंबर है कि इंस्पायर जो आपका क्वेश्चन आपका दिया हुआ है आपका इंक एक्सप्रेस जो है space and the open source drawing tools is use for. तो तिरपन नंबर क्वेश्चन दिया कि इंक एक्सप्रेस एक जो है ओपन सोर्स ड्राइंग टूल्स का उपयोग जो है किया जाता है, किसके लिए भैया किया जाता है? तो इसकी यदि हम बात करें तो ये किया जाता है क्रिएटिंग एंड एडिटिंग आपका S V G. S V G का मतलब होता है आपका एस होता है स्केबल वेक्टर ग्राफिक्स, ठीक है, इसका लगाइएगा डी ऑप्शन सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन छप्पन नंबर इसी के सामने है कि जो कि एम ए एच टी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसकी हम बात कर ले तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो छप्पन नंबर की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है मशीन एडेड ह्यूमन ट्रांसलेशन। इसका बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, बी ऑप्शन लगाइएगा। अगला क्वेश्चन चौवन नंबर है कि must know the source language and target language, यानी जो है देखा जाए चौवन नंबर की बात कर ले तो ये क्वेश्चन है कि स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा अवश्य होनी चाहिए, कैसी ट्रांसलेटर को आनी चाहिए, ठीक है। इसका सी ऑप्शन सही रहेगा, ट्रांसलेटर। इसी के सामने क्वेश्चन आपका दिया हुआ etymologically the word translation is derived from, तो इसका कौन सा विकल्प सही रहेगा सत्तावन नंबर का, तो यानी व्युत्पत्ति के दृष्टि से अनुवाद शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो अनुवाद शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, ट्रांसलेसियो से हुई है। इसका लगाइएगा डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है जो कि है अट्ठावन नंबर कि what is the name of festival celebrated by Mary and her tribe in the Hunt. जो आपकी हंट जो पुस्तक थी आपकी में जो चैप्टर हंट आपका है, ठीक है, इसमें जो था हंट, द हंट में जो है मैरी और उसकी जनजात जो है द्वारा मनाए गए मनाया जाने वाला पर्व कौन सा था, तो ये था जानी पर्व था। कौन था, जानी पर्व था। इसका लगाइएगा डी ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। इसी के सामने अगला क्वेश्चन है कि in the Hunt who was hunted by Mary Orion. आपका जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि इकसठ नंबर कि कि द हंट में जो है मैरी उराव ने जो है किसका शिकार किया था, तो किया था तहसीलदार का। इसका लगेगा बी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन आपका उनसठ नंबर है कि हु रोट द बायोग्राफी आपका झांसी रानी, यानी झांसी की रानी की बायोग्राफी किसने लिखा था भैया, तो इसकी बात कर लें उनसठ नंबर क्वेश्चन की, तो इसकी बायोग्राफी लिखी थी महाश्वेता देवी ने लिखी थी, ठीक है। इसका लगाइएगा डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका बासठ नंबर है जो कि है the Hunt written by Mahasweta Devi is translated by, यानी जो बासठ नंबर क्वेश्चन है कि महादेवी महाश्वेता देवी द्वारा लिखित जो है द हंट का अनुवाद किसने किया था, तो इसका अनुवाद किया था गायत्री जो है चक्र चक्रवर्ती इस ने किया था। इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन साठ नंबर की in the Hunt, in the Hunt who was Mary Orion father he was, यानी जो है द हंट कहानी में जो है मैरी के फादर कौन थे भैया, तो ऑस्ट्रेलियन थे। कौन थे, ऑस्ट्रेलिया के थे। इसका सी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है तिरसठ नंबर कि हु रोट जो है हाजर चौरासी आपका जो क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि एक हज़ार चौरासी जो मदर जो है ये किसने लिखी थी, ठीक है, द मदर ऑफ एक हज़ार चौरासी ये किसने बुक, बुक इसको लिखी थी, ठीक है। तो इसकी हम बात कर लें तिरसठ नंबर क्वेश्चन की, तो इसको लिखा था महाश्वेता देवी ने, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ चौंसठ नंबर की, what is the main theme आप आधे अधूरे, आधे अधूरे की जो थीम क्या है भैया, इसका विषय वस्तु क्या है, विषय क्षेत्र क्या है, तो इसका विषय है फैमिली और जो है संबंध है, रिलेशनशिप है, इसका बी ऑप्शन सही एकदम चौंसठ नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन फिर इसी के सामने सड़सठ नंबर कि इन आधे अधूरे what is the name of Savitri's son, यानी आधे अधूरे नाटक में सावित्री के पुत्र का क्या नाम था, तो इसकी हम बात कर ले सड़सठ नंबर क्वेश्चन की, तो इसके पुत्र का नाम भैया अशोक था, क्या था, अशोक था, इसका सी ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन पैंसठ नंबर के आधे अधूरे is known as the experimental play because, यानी जो है पैंसठ नंबर जो क्वेश्चन है, यानी जो है आधे अधूरे को प्रायोगिक नाटक के रूप में जाना जाता है किस, क्योंकि यह जो नाटक है one person play four roles, यानी एक व्यक्ति जो है चार रोल करता है, इसलिए जाना जाता है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का, ठीक है। अगला क्वेश्चन इसी के सामने अड़सठ नंबर है कि in which year did Mohan Rakesh receive Sangeet Natak Akademi पुरस्कार, यानी मोहन राकेश को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जो है कब मिला था, किस वर्ष मिला था, तो इनको जो पुरस्कार भैया मिला था, प्राप्त हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। कब हुआ था, उन्नीस सौ अड़सठ में। डी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन छियासठ नंबर है जो कि है कि who is the author of the play Aadhe Adhure, यानी आधे अधूरे के आथर कौन है, इसके लेखक कौन है, इसके, इसकी हम बात कर ले छियासठ नंबर क्वेश्चन की, तो आधे अधूरे नाटक के लेखक कौन भैया, तो मोहन राकेश हैं, इसका डी ऑप्शन सही रहेगा। इसी के सामने क्वेश्चन दिया उनहत्तर नंबर कि who is the symbolise as the skeleton in the novel Pinjar, आपका जो दिया हुआ क्वेश्चन उनहत्तर नंबर कि पिंजर उपन्यास में जो है कंकाल के रूप में किसे दर्शाया गया है, तो पूरे को दर्शाया गया है, इसका बी ऑप्शन ही एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन सत्तर नंबर है जो कि दिया कि हु ट्रांसलेटेड अमृतसर आ गया as the train has reached Amritsar, जो आपका सत्तर नंबर जो आपका क्वेश्चन दिया हुआ है कि अमृतसर आ गया अनुवाद the train has reached Amritsar के रूप में किसने इसको लिखा था, किसने इसका अनुवाद किया था भैया, तो ये किया था आलोक भल्ला ने कहा था, इसको किया था, इसका सी ऑप्शन सही। इसी के सामने तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि what is the not reflected in the story Amritsar आ गया, तो ये जो तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है आपका कि अमृतसर आ गया कहानी में जो है क्या प्रतिबंध नहीं होती है, प्रतिबंध नहीं होती है, तो सांप्रदायिकता और प्रेम ये नहीं होती है, तो मेरे हिसाब से लगाइएगा कौन सा सही रहेगा, ठीक है। तो इसकी बात करें तो बी ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका जो कि आपका दिया हुआ है इकहत्तर नंबर कि where and why was the writer Bhishma Sahni going, यानी इकहत्तर नंबर जो क्वेश्चन है कि लेखक भीष्म साहनी कहाँ और क्यों जा रहे थे। तो भीष्म साहनी जो थे ये दिल्ली जा रहे थे, तो दिल्ली जा रहे थे, पार्टिसिपेट करने जा रहे थे इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन में। इसका जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन चौहत्तर नंबर इसी के सामने है कि इन अमृतसर आ गया in which language does the Babu speak, यानी जो है चौहत्तर नंबर क्वेश्चन की अमृतसर आ गया में बाबू जो है कौन सी भाषा बोलता था। तो बाबू जो है कौन सी भाषा बोलता था, तो ये बोलता था किस तरह की पुश्तो भाषा बोलती थी, बोलता था ये, पहला ऑप्शन सही रहेगा। अगला फिर बहत्तर नंबर क्वेश्चन है जो कि the train that arrived the Amritsar started. तो अमृतसर से ट्रेन कहाँ से स्टार्ट भैया, इसकी हम बात कर लें तो वैसे तो लाहौर होना चाहिए मेरे हिसाब से, अमृतसर, पेशावर भी हो सकता है मे बी। तो कौन सा इसमें का राइट विकल्प होना चाहिए, इसमें का बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। पेशावर भी हो सकता है, कहीं कहीं पर भी पेशावर भी लगा सकते हैं, वैसे कहीं बुक में कहीं इसका वर्णन नहीं है, आप इसको देख लीजिएगा। लाहौर भी हो सकता है और पेशावर भी हो सकता है, ठीक है। तो इस कहानी को पढ़ लीजिएगा, कौन सा विकल्प से एक बार देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से जो है पेशावर हो सकता है, ठीक है, बट लाहौर भी होना चाहिए मेरे हिसाब से। चलेगा, पेशावर ही आप लगा दीजिएगा। इसी के सामने पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि इन अमृतसर आ गया at which station did the man with his wife and daughter enter into the जो है कंपार्टमेंट। ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है पचहत्तर नंबर कि अमृतसर आ गया में जो है आदमी अपनी पत्नी और बेटी के साथ किस स्टेशन के डिब्बे में बैठा बैठी थी ये, तो ये बैठी थी विजयरा विजाराबाद के स्टेशन पर। इसका लगाएगा पहला ऑप्शन सही। मैंने टोटल क्वेश्चन करा दिए, टोटल इसमें पचहत्तर ही mcq क्वेश्चन थे, परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण साबित होंगे। सभी देख के ही अपने एग्जाम देने जाना है, बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो गए सभी यूनिवर्सिटी में, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव का पेपर होगा, mcq का पेपर होगा। सभी मैंने अन्य सब्जेक्ट के भी मैंने mcq करा दिया है, आप जाकर प्ले लिस्ट में आप सभी सब्जेक्ट वॉच कर सकते हैं। सभी के मैंने BA 4th semester MCQ को प्ले लिस्ट मैंने अलग क्रिएट कर दी, आप जाकर वॉच कर सकते हैं। प्ले लिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप जाकर आसानी से सभी वीडियो जो है सभी सब्जेक्ट के वॉच करके अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.